देखिए, जो फ्रॉड करने वाले होते हैं वो किसी अनजान बंदे को उसके साथ चालाकी करें, उसके साथ फ्रॉड करें, उसको ब्लफ में ले लें, ये बात समझ में आती है। मगर कोई जानकार आदमी को भी अगर वो ब्लफ में ले लें अपने, तो ये कला है उनकी। मतलब मानना पड़ेगा कि उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस होता है कि वो अच्छे अच्छों को भी, जो जानकार लोग हैं उनको भी अपने झांसे में ले सकते हैं। मेरे एक सीनियर हैं, लीगल प्रोफेशन से ही आते हैं, तो अगर लीगल का बंदा है तो सिंपल सी बात है, उसको पुलिस, FIR, complaint संप्लेंट सब पता ही होगी। कुछ दिन पहले मेरे साथी थे और सुबह से बहुत टेंस थे, अगल बगल बहुत टेंशन में टहल रहे थे। मैंने पूछा सर ऑल वेल? तो बोले हाँ सब ठीक है, बट कुछ मेरे को ऐसा लगा कि इस बंदा ठीक नहीं है, चेहरे पे टेंशन दिख जाती है। थोड़ी देर बाद उनका फ़ोन बजा, उन्होंने फ़ोन काट दिया। थोड़ी देर बाद फिर फ़ोन बजा, फ़ोन लेके मेरे पास आए, यार ये सुबह से ना एक फ़ोन आ रहा है मेरे पास। तो मैंने फ़ोन आंसर किया, फ़ोन उनका था। सामने से बंदे ने पूरी कड़क आवाज़ में और रौबदार आवाज़ में बोला कि वो दिल्ली पुलिस का ऑफिसर है और किसी पर्टिकुलर थाने से बोल रहा है, और वहाँ पर इन साहब के अगेंस्ट, यानी कि जो मेरे सीनियर हैं, इनके अगेंस्ट FIR हो गई है। तो मैंने उससे पूछा कौन से थाने से बोल रहे हो? वो मेरे को डांटने लगा बंदा कि सुबह तेरे को बताया था, तेरे को समझ में नहीं आई बात। अच्छा, वो हिंदी इंग्लिश मिक्स चल रही थी। यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि बंदा जो था उसका पूरा एक्सेंट साउथ इंडियन था, और दिल्ली में साउथ इंडियन पुलिस वाला बहुत डिफ़िकल्ट है। हम तो दिल्ली में रहते हैं, यहीं पे पले बड़े हैं, हमें पता है कि बहुत डिफ़िकल्ट है दिल्ली में साउथ इंडियन एक्सेंट वाला पुलिस वाला। और ये ब्लफ भी हमको पता है, मुझे पता है, एटलीस्ट मुझे पता था। तो मैंने उस बंदे को कुरेदना स्टार्ट किया उसी की स्टाइल में, कौन से थाने से बोल रहा है, क्या नाम है, किस सेक्शन में FIR हुई है, और अगर किसी सेक्शन में, यानी कि जो कि अगर अरेस्ट करने वाले चार्जेस हैं तो तुम फ़ोन क्यों कर रहे हो, आगे अरेस्ट करो बंदे को। इसके बाद बंदे ने फ़ोन काट दिया। अब ये सब चीज़ें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ कि ये बड़ा ही आजकल कॉमन फ्रॉड चल रहा है, जिसके अंदर एक वो डिजिटल अरेस्ट जिसको बोला जाता है। कोई भी बंदा अपने आप को पुलिस वाला या किसी कंसर्न एजेंसी से अपने आप को बन के बंदा फ़ोन करता है कि भाई मैं यहाँ से बोल रहा हूँ और आपके अगेंस्ट FIR हो गई है, आपके पापा के अगेंस्ट FIR हो गई है या आपके किसी भाई के अगेंस्ट FIR हो गई है। और अधिकतर बंदे इससे डर जाते हैं और डरना, पुलिस के नाम से अच्छे अच्छे लोग डरते हैं तो डरना स्वाभाविक भी है। बट मैं एक चीज़ आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि देखिए, अगर FIR हो चुकी है तो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि आपके अगेंस्ट अगर FIR हुई है तो क्या आपने कोई ऐसा काम किया है। और जब पुलिस का जो फ़ोन आता है, पुलिस का फ़ोन करने का एक कोई पर्टिकुलर एक स्टाइल होता है। इस तरीके से पुलिस किसी को फ़ोन नहीं करती कि मैं फ़लाने थाने से बोल रहा हूँ और मैं आपको धमकाऊँगा, नहीं, ऐसे पुलिस कभी फ़ोन नहीं करती है। अगर आपके पास इस टाइप के कोई कॉल आती है तो पहले तो आप ये समझिए कि ये फ्रॉड कॉल है, आपको इस कॉल को आंसर नहीं करना। और अगर आपको लगता है कि नहीं, कुछ डाउट है, शायद हो सकती है FIR, तो जिस बंदे ने आपको फ़ोन किया है उस बंदे का पूरा नाम लिखिए, किस थाने से आपको फ़ोन किया है वो लिखिए, और FIR अगर हो चुकी है तो FIR is a public document, वो आपको मिलेगी मिलेगी, और आपके अगेंस्ट है तो आपको मिलेगी मिलेगी FIR, तो FIR number भी पूछ लीजिए उससे। इसके बाद एक काम कीजिए, आप पर्टिकुलर थाने को फ़ोन कीजिए और जिन साहब ने आपका नाम बताया है वहाँ पे जो बंदा फ़ोन उठाता है हेल्प डेस्क पे, जो ड्यूटी ऑफिसर होते हैं वो आपका फ़ोन उठाएंगे, उनसे पूछिए कि फ़लाने साहब का नंबर दे दीजिए। ड्यूटी ऑफिसर जो होते हैं जनरली वही लोग फ़ोन उठाते हैं थाने के अंदर, और इन लोगों के पास पूरी डिटेल मेंटेन होती है जो थाने के अंदर पोस्टेड ऑफिशियल्स होते हैं, उनके मोबाइल नंबर भी होते हैं। तो अगर आपकी FIR और ये वाली बात सही है, लाइक सपोज़ किसी XYZ बंदे ने मेरे को किसी थाने से फ़ोन किया, मैंने उस थाने को फ़ोन किया कि साहब XYZ बंदे का नंबर दे दीजिए, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि XYZ नाम का बंदा वहाँ पे पोस्टेड है। चलिए मान लीजिए कि फ्रॉड करने वाला बंदा या जहाँ से आपको फ़ोन आया है उसका नाम भी मैच करता है उस बंदे से, तो ड्यूटी ऑफिसर से उनका मोबाइल नंबर भी मांग लीजिए, मोबाइल नंबर भी वो आपको देंगे, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप फ़ोन करेंगे तो आपको डिटेल मिल जाएगी। फिर उनको मोबाइल में फ़ोन कीजिए कि साहब इस तरीके से मेरे पास कॉल आई थी, क्या आपने की थी? यहाँ पे आपको पता चल जाएगा दूध का दूध पानी का पानी। अब इसी से एक और एडिट चीज़ मैं आपको बताता हूँ। मैं अपनी बेटी के साथ कुछ स्टेशनरी का सामान लेने के लिए गया था उसके स्कूल के किसी प्रोजेक्ट के लिए, और ये स्टेशनरी वाले बंदा मेरे को सामान दे रहा था, तभी उसका मोबाइल बजा। वहाँ भी उसके पास एक ऐसी कॉल आई कि भाई मैं फलाने थाने से बोल रहा हूँ और ऐसे ऐसे आपके पापा को हमने अरेस्ट कर लिया। इसके पिताजी गांव में थे, ये दिल्ली की बात बता रहा हूँ मैं। इसके पिताजी गांव में थे, किसान आदमी, गांव में खेती कर रहे थे।
तो इस बंदे ने रिप्लाई किया कि भाई मेरे पिताजी तो गांव में खेत में काम कर रहे हैं, तू कौन से थाने से मेरे को बोल रहा है। सामने वाले ने फ़ोन काट दिया। तो आजकल इस तरीके के फ्रॉड बहुत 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 ज़्यादा बढ़ गए हैं। और ये जो बेसिकली ना ब्लफ है, अगर आप इसके चक्कर में फंस गए तो फिर सामने वाला बंदा आपसे क्या करेगा कि ठीक है हम FIR आपकी वापस ले लेंगे, FIR से आपका नाम कटवा देंगे, आप इतने पैसे इस नंबर पे ट्रांसफ़र कर दीजिए या इतने पैसे हमको इस तरीके से दे दीजिए। कोई भी पुलिस वाला FIR इस तरीके से अगर हो चुकी है तो रद्द नहीं कर सकता, उसका एक प्रोसेस होता है। तो पैसा जहाँ पर कोई आपसे मांगे, कोई बंदा अरेस्ट हो गया है, हमने उसको अरेस्ट कर लिया है, इस कस्टडी में है, आप घर से मत निकलिए, आपके घर वाले घर से बाहर ना निकलें, तो ये मान के चलिए कि ये फ्रॉड कॉल है और इसके ऊपर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। और फिर भी अगर आपको वेरीफाई करना है तो बंदे की डिटेल लेके कंसर्न थाने में फ़ोन करके इस बात को वेरीफाई कीजिए और किसी वकील को फ़ोन कीजिए, जो वकील साहब हैं आपके आसपास, कोई जानकार हैं, कानून के जानकार हैं, उनको बात कीजिए। इसके बाद ही कोई अगला एक तरीके से कदम उठाइए। पैसा मत दीजिएगा, नहीं तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा इस तरीके से। धन्यवाद।